अब अम लोग देखनी जा रहे हैं इंट्रेस्ट पर परचेशी यानि कहने का अर्थ है कि आप समान परचेश करते हैं और उदहार में परचेश कर रहे हैं और यदि उसकी पेमेंट जो दिये गए तारीक के बाद आपको इंट्रेस्ट की अदायेगी करनी होगी जिस इंट्रेस्ट से आपको दिया जाएगा आईए इसे हम लोग एक एक्जाम्पल के द्वारा समझते हैं एक्जाम्पल है टैली 14, 8-6-2012 Mr. Roy purchased the following goods from Pacific merchants on credit for 30 days Interest is to be calculated at 10% per annum Mr. Roy ने Pacific merchants से समान purchase किया है कि मैं 30 दिनों के अंदर में on credit for 30 days मैं 30 दिनों के अंदर में आपकी इस उदार का अदाएगी कर दोंगा और यदि नहीं कर पाया तो interest का calculation होगा 10% per annum 10% सलाना 30 दिन के बाद से टीक है 30 दिन के बाद से हमारा देश शुरू हो जाएगा और जितने दिन बाद मैं अगर payment करता हूं उसके बाद तो आप 10% per annum के हिसाब से आप हमसे interest लिजिएगा on credit item परशिश कर रहे है high capacity stabilizer and open welcome high capacity stabilizer लेते हैं 200 पीस at the rate of 600 650 इसका total value हो जाता है 13,00,00 रुपया और इस पर वैट लग रहा input वैट 12.5% total value हो जा रहा है 14,00,00 6,250 रुपया 14,00,00 6,250 रुपया और open welcome है 300 पीस जिससे की purchase कर रहा है 1,600 रुपीस पर पीस इसका total value हो जा रहा है आपको 4,80,000 रुपया और इस open welcome पर input वैट है 4% तो वैट लगाकर total value हो जा रहा है 4,99,200 रुपया जोडो का total sum amount हो जा रहा है 6,45,450 रुपया अब हम लोग इसी examples के द्वारा देखेंगे कि interest पर कैसे purchasing होता है तो जो भी purchasing हो रहा है और जिस purchasing के लिए हमें interest की अदाइगी करना पड़ता है उसके लिए क्या करते हैं अलग से group create कर लेते हैं summary creditors में group create कर लेंगे interest creditors नाम से और इसी interest creditors में ledger create करेंगे pacific merchants जिससे की हमें ये purchase करना है तो आएए इस process को अब हम लोग करना सुरू करते हैं interest calculation के लिए हमें सबसे पहले तो interest को activate करना होगा तो activate करने के लिए हम लोग क्या करेंगे यहां इस gateway of tally जो दिखाई दे रहा है इसमें right side में जो बार है यहां पर हमारे वो f11 features है तो keyword से f11 दाविए या इस f11 features पर click किजिए mouse से f11 features click करते ही हमें company features का info खुल जाता है gateway of tally में company features का info खुल जाता है और यहां अब हम लोग accounting features पर इंट्रबटन प्रेस करेंगे इंट्रबटन प्रेस करते ही आप देखिए accounting features हमारे को खुल गया है अब यहां हमें खोजना है कि interest advanced parameter और इसी खोज करके हमें yes कर देना हो तो देखिए accounting features में आप outstanding management में जब आयेगा तो यहां देखिए सेकंड है options है activate interest calculation नो है अभी तक हम लोगों ने interest का कोई calculation की आप सकता नहीं पड़ी थी इतना ही पर्चेज किये थे वो बिना के yes करते हैं तो यह हमारे को interest calculation activate हो गया इंट्रेश्ट प्रेस करते हैं और इंट्रेश्ट प्रेस करते हैं और इंट्रेश्ट प्रेस करते हुए इस setting option से हम लोग बाहर प्रेक्टिवेट करेंगे उसी उसी leoder में और जिस-जिस 메जन मेंं interest को हम लोग सेट करेंगे उसी उसी le Carol में interest का calculation होगा on duty ठेट रहाटी सभी le blossoming नहीं होंगे थीखें तो अब इसके लिए क्व हम लोग क्या करेंगे er गेेट वेउफ टैली में आएंगे तो इसके